नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। supertet और यूपीटेट के सभी करंट अफेयर्स की वीडियो हों वो मेरे चैनल पे आपको देख सकते हैं। जनवरी से लेकर सितंबर तक सारे वीडियोस पड़े हुए हैं। आप मेरे चैनल पे ईवीएस की जो सीरीज़ है वो कंटिन्यू चल रही है। क्लास एट्थ एनसीईआरटी के सारे ईवीएस चैप्टर ख़त्म हो चुके हैं और क्लास सेवन्थ के भी लगभग लगभग चैप्टर्स ख़त्म हो चुके हैं। बहुत तेज़ी से वो सीरीज़ भी चल रही है, आप उसको भी कंटिन्यू अपने साथ देख सकते हैं। अगली जो सीरीज़ चल रही है मेरे चैनल पे वो मैं अल्टरनेट मैथमेटिक्स और साइकोलॉजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ही उठा के रख रहा हूँ ताकि आप लोगों को सिर्फ मेन मेन चीज़ों का जानकारी मिले, क्योंकि बाकी चीज़ों भले आप <clears throat> एक बार स्किप कर दें तो चलेगा, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन्हें आप स्किप नहीं कर सकते। तो वो सीरीज़ भी आप मेरे चैनल पर जाके चेक कर सकते हैं, सारी प्लेलिस्ट बनी हुई हैं। और सबसे मेन मेरी स्ट्रैटेजी वीडियोस, जो मैं हर टॉपिक पे लेके स्ट्रैटेजी हो या आपके किसी भी क्वेश्चन की क्वेरी हो, सबको सॉल्व करता चलता हूँ। वो आप जाके प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके चैनल को खोलेंगे, प्लेलिस्ट सेक्शन पे देखेंगे, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। और मेरे चैनल पे नया सब्सक्रिप्शन का जो ऑप्शन है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करते वक्त बस इतना ध्यान रखिएगा कि रुपे कार्ड से पेमेंट उस पर नहीं होते हैं, वीज़ा, डेबिट या फिर यूपीआई आईडी से ही आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आप मेरे एक मेंबर बनेंगे और मेंबर्स के लिए जो लॉयल्टी सेट की गई हैं वो आप वहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। बाकी बाकी कॉन्टैक्ट्स के लिए आप कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए अब बात करते हैं हम आज की वीडियो पर। देख सकते हैं आपके सामने साफ दिखाई हुआ है इंपॉर्टेंट इंडेक्स या फिर महत्वपूर्ण सूचकांक। उनहत्तर हज़ार के पेपर में सूचकांक का बोलबाला था, उससे ही आप समझ सकते हैं कि सूचकांक पढ़ना ज़रूरी क्यों है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगस्त तक के सारे महत्वपूर्ण सूचकांक इसमें मौजूद हैं। नेक्स्ट वीडियो जब आएगी सूचकांक की, एग्जाम होने से पहले जितने भी सूचकांक आपके लिए ज़रूरी होंगे वो आपको पहुंचा दिए जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को और लेते हैं पहला सूचकांक। पहला सूचकांक है ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021। तो किस संस्था द्वारा? जर्मन वॉच द्वारा। कितने देश सम्मिलित किए गए थे? 10 देश सम्मिलित किए गए थे। प्रथम स्थान जिसका है वो है मोजाम्बिक और भारत का 7वां स्थान है। इसमें याद करने योग्य दो चीज़ें हैं, पहला प्रथम स्थान और भारत का स्थान। ये दो मुख्य चीज़ें होती हैं किसी भी इंडेक्स में। बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट तो सभी कुछ होता है, लेकिन ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, तो अगर आप इनको स्किप भी कर जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो विश्व, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक में भारत का स्थान 7वां है, वह प्रथम स्थान पर मोजाम्बिक है, मतलब ये खतरे वाले देश हैं। नेक्स्ट देखते हैं हेनले पासपोर्ट इंडेक्स। ये सबको पता होता है कि संस्थान है हेनले एंड पार्टनर्स, सम्मिलित है 110 देश और प्रथम स्थान पे हमेशा की तरह जापान ही है और भारत 85वीं स्थान पर है। पासपोर्ट के लिए ये एक इंडेक्स बनाया गया है।
नेक्स्ट देखते हैं जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स, संस्था है वो है German Watch, New Climate Institute and Climate Action Network. प्रथम स्थान पर है, किसी को नहीं दिया गया, इसीलिए ये एक महत्वपूर्ण सूचकांक बनता है। और भारत का स्थान 10 है। इसकी जब बात कर लेते हैं तो चौथे स्थान पर स्वीडन है, मतलब पहला स्थान खाली है, दूसरा स्थान भी खाली है, तीसरा स्थान भी खाली है, चौथे स्थान पर स्वीडन है और भारत 10वें स्थान पर है। तो ये तीन क्यों खाली हैं? क्योंकि ये कहा गया है कि जो ये शुरुआत के जो तीनों जगह हैं इनको इस कैटेगरी में रखने के लिए कोई भी देश ऐसा है ही नहीं जिसको उसके काबिल माना जाए, इसलिए फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों जगह खाली हैं और चौथे स्थान पर रखा गया है स्वीडन को और भारत 10वें स्थान पे। Next Hurun global rich list, तो हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट को देख लेते हैं। तो सम्मिलित देश 68 देश थे, जिसमें से 3228 अमीर अरबपतियों को शामिल किया गया था। प्रथम स्थान पर है टेस्ला के प्रमुख एलॉन मस्क और भारत में मुकेश अंबानी जी जो रिलायंस वाले हैं उनको 8वां स्थान दिया गया है। ये ध्यान रखिएगा कि सबसे अमीर व्यक्ति की लिस्ट में तो बदलाव होते रहते हैं, लेकिन हुरून ग्लोबल ने जो लिस्ट जारी की थी उसमें एलॉन मस्क और अंबानी 8वें स्थान पर मौजूद थे। नेक्स्ट देख लेते हैं Q S world university ranking. तो सम्मिलित देश इसमें संस्थान करीब 1000 थे। प्रथम स्थान पर मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान यूएसए को मिला है और जो भारत में किसको मिला है तो भारत में 172वां स्थान ग्रहण किया है और वो कौन सी संस्थान है तो वो है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे। याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, पिछले कुछ एग्जाम्स में पूछा गया है। विश्व में स्वतंत्रता 2021 घेराबंदी के तहत लोकतंत्र, freedom in the world 2021 democracy under siege, तो किस संस्था द्वारा? अमेरिकी गैर सरकारी संगठन फ्रीडम हाउस द्वारा। प्रथम स्थान पर फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन तीनों हैं, वो भारत का स्थान 88 हुआ है। <clears throat> इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 का लिया गया है, इंपॉर्टेंट है इसलिए, तो संस्था नीति आयोग द्वारा है। 17 प्रमुख राज्य के प्रथम स्थान में कर्नाटक रहा है, 10 पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों में प्रथम स्थान पर हिमाचल प्रदेश रहा है, पर 9 शहरी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में नंबर 1 पर दिल्ली रहा है। आगे बढ़ जाते हैं, कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स इंडेक्स अच्छा इंपॉर्टेंट लग सकता है, हो सकता है ये पूछा जा सकता है। संस्था लोवी इंस्टीट्यूट सिडनी, सम्मिलित देश 98 है, प्रथम स्थान पर न्यूजीलैंड है और भारत 86वें स्थान पर है, याद रखिएगा। फूड वेस्ट इंडेक्स, संस्था संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, प्रथम पे चीन है और भारत दूसरे स्थान पर है, याद रखिएगा। इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक, संस्था हेरिटेज फाउंडेशन, सम्मिलित देश एक सौ चौरासी, प्रथम स्थान पर सिंगापुर है और भारत का 121वां स्थान है।
वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट जो है, तो भैया कौन सी संस्था है? सतत विकास समाधान नेटवर्क, सम्मिलित देश 149, प्रथम स्थान पर फिनलैंड है और भारत एक सौ उनतालीसवें स्थान पर है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के अंतर्गत। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट <clears throat> तो संस्था है I Q A R A R, माफ करिएगा, और सबसे प्रदूषित शहर तो आपको पता है चीन का है, नाम है होटन। भारत का सबसे प्रदूषित शहर गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का है। सर्वाधिक प्रदूषित राजधानी दिल्ली है और सबसे प्रदूषित देश जो है वो बांग्लादेश निकलता है। और भारत तीसरे स्थान पर अगर हम देखें तो ओवरऑल वर्ल्ड में थर्ड स्थान पर भारत भी मौजूद है। तो पहले स्थान पर आपको देख सकते हैं, अगर हम देश की बात करें तो सबसे प्रदूषित देश बांग्लादेश है और भारत तीसरे स्थान पर मौजूद है। <clears throat> विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक कई बार पूछा गया है, तो इसमें 180 देश शामिल किए गए थे। प्रथम स्थान पर नॉर्वे है और भारत 142वें स्थान पर है। अक्षय ऊर्जा देश आकर्षण सूचकांक, तो प्रथम स्थान पर अमेरिका है और भारत तीसरे स्थान पर मौजूद है। ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट तो जारी करता है कौन, कौन संस्था है? तो कॉर्सेरा, प्रथम स्थान पर स्विट्जरलैंड और भारत का स्थान सिक्सटी सेवेंथ है, याद रखिएगा। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स तो शीर्ष पर इंडोनेशिया, भारत का स्थान चौदहवां है। कुल देश जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे वो 114 है और जारी करता है चैरिटीज एड फाउंडेशन। तीसरे एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 जारी करता नीति आयोग, प्रथम स्थान केरल, द्वितीय स्थान पर हिमाचल व तमिलनाडु, तृतीय पे आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, उत्तराखंड और अंतिम पर बिहार है। केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष पर चंडीगढ़ है। तो ये, ये और प्रथम बहुत ज़रूरी है, याद रखिएगा, द्वितीय तृतीय की तरफ मत जाइएगा। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता एवं सूचकांक जारी करता है आईएमडी, प्रथम स्थान पर स्विट्जरलैंड, द्वितीय पर स्वीडन, तृतीय पर डेनमार्क, भारत तिरतालीसवें पर और कुल देश चौंसठ थे जिन्होंने भाग लिया था। तो आपको सिर्फ प्रथम और भारत। वैश्विक शांति सूचकांक जारी करता है Australia think tank institute for economics and fees peace, प्रथम स्थान पर आइसलैंड, दूसरे, तीसरे और बिल्कुल बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, लेकिन अंतिम स्थान याद रखिएगा अफगानिस्तान है और भारत 135वें स्थान पर है। संस्करण पंद्रहवां है और कुल देश एक सौ तिरपन थे, तो याद रखिएगा बिल्कुल। सतत विकास रिपोर्ट तो जारी करता संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क, प्रथम स्थान पर स्वीडन, भारत का स्थान है 120, कुल देश थे एक सौ तिरानवे। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स तो जारी करता है स्टार्टअप ब्लिंग ब्लिंग, प्रथम पे अमेरिका, द्वितीय तृतीय छोड़ दीजिए और भारत का स्थान बीसवां है।
ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स तो जारी करता इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, प्रथम स्थान पर अमेरिका, द्वितीय तृतीय छोड़ दीजिए, भारत का दसवां स्थान है। लिंगानुपात जारी करता नीति आयोग, प्रथम तीन राज्य जो हैं छत्तीसगढ़, केरल व बंगाल हैं, अंतिम तीन राज्य उत्तराखंड, हरियाणा व दिल्ली है। मतलब इनकी स्थिति अच्छी है और इनकी स्थिति खराब है। ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स तो जारी करता है चेन एसिस, प्रथम स्थान पर है वियतनाम और द्वितीय स्थान पर इसका भारत है और तृतीय पे पाकिस्तान है। ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स जारी करता है लंदन स्थित कॉमनवेल्थ सचिवालय, प्रथम स्थान पर सिंगापुर, द्वितीय पर स्लोवानिया, तृतीय पर नॉर्वे और भारत करीब 122वें स्थान पर मौजूद है। विश्व नवाचार, वैश्विक नवाचार सूचकांक मतलब ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स बात करें तो जारी करता विश्व बैंक बौद्धिक संपदा संगठन, जो कब हुआ था तो ये 20 सितंबर, इससे मतलब नहीं है। कुल देश इसमें 173 थे, प्रथम स्थान पर स्विट्जरलैंड है और भारत 46वें स्थान पर है, याद रखिएगा। यहाँ पर हमने अगस्त तक के सभी महत्वपूर्ण इंडेक्सेस को कवर कर लिया है। आई होप आपको ये वीडियो पक्का अच्छी लगी होगी। बाकी जो नए अपडेशन आएंगे वो नई नेक्स्ट वीडियो जो आएगी एग्जाम से पहले उसमें मैं सारे अपडेट कर दूंगा जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। इनके नाम ज़रूर याद रखिएगा। दूसरा, भारत का स्थान क्या है, प्रथम स्थान पर कौन है, और कुछ कुछ के आपको अंतिम स्थान भी दिए हैं तो वो भी आपको ज़रूर याद करना है, बहुत काम आपके आने वाला है। ये टॉपिक बहुत फेवरेट रहा है शुरू से सभी एग्जाम्स के लिए। आई होप बात आपको क्लियर हो गई होगी। अगर समझ में आई तो प्लीज़ भाई लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जाना, और अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you and have a nice day.